गुद्वाडी इस्टुएंट्स बचो आज अब आपके एक्सपाइज स्कूर देगेंगे चाप्रिफेंट का ही जुमेट्रिकल कौन सा उसका तो आएए देखते हैं जैसे की एक्साइज स्कूर में आपको बताना है की कौन सा फीगर हमाया प्लोज फीगर है और कौन सा ओपिन फीगर है अगर कोई फीगर आपका बना हुआ हो एक्सापल अगर इससार के लिए बना हुआ है तो यह पूरा बंग है इसके पहली से कोई जड़ा खाली नहीं है त तो यह हमारा open figure हुज रहेगा ठीक है कोई भी figure बढ़का हो कोई भी exercise कोई भी figure बढ़का अगर वो पूरा covered है जो उसका safe होना चाहिए अगर वो पूरा covered है तो वो close figure हो गया और कहीं से भी उसमें अगर कोई भी line नहीं खीची हुई है तो वो हमारा open figure हो इसी में पेंसे माना exercise 4 है जिसका हम एक वो question अभी follow करेंगे और यह लेते यह मैंने आपको इस वानवा लिफुन में बताया है ताकि आपको कोई परिशाने ना जैसे कि question number second हमानत नहीं होगा है यू बना होगा है रखता हुआ ये क्यूँ बना होगा है और ये इस side से covered नहीं है इस side से covered है और 이 side से covered नहीं है बताया ये mine are open figure और closed figure गेंगे ये क्याας open figure होगा तो क्यालों रिखेंगे टीक है तो क्याने रिखेंगे ये open रिखेंगे ठीक है, उसी तरफ पर थारड़ देख लेते हैं, इसमें आप एक बना होगा और यह हमारा ऐसे ऐसे बना होगा है, यह हमारा प्रीस के खाली नहीं है, तो यह हमारा प्लोस पीगर जाएंगा ठीक है तरो इसी तरह एक हम ऐसे 5 इसे 5 इसे 5 इसे 5 इसे उसे तरह question number, उसे same drawing का, same figure का question number statement में पूरा cover किया हुगा है, तो वो हमारा closed figure हो जाए है, ठीक है, तो इस तरह गर किया आप exercise mode solve कीचे, और watch up पे homework कीचे, next video में नेक्स exercise बताऊंगी, इस video में इतना ही, thank you, have a nice day, bye bye